Namaskar Dosto, स्वागत है फिर एक बार आपका DVP Reviews पे। आप देख रहे हैं इस वीडियो में हम टेस्ट करने जा रहे हैं इस लॉटे Havmor के कुकी क्रीम आइसक्रीम को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस तरह से जो आपको इस कप में जो है ये आइसक्रीम देखने मिल जाएगी। एवरेज जो है कप यहाँ पे आपको जो है देखने मिल जाता है। बात करते हैं इसके नेट कंटेंट की, तो यहाँ पे इसका नेट कंटेंट आपको देखने मिल जाएगा जो है 120 एम एल। साथ ही में इसकी प्राइसिंग है यहाँ पे 35 रुपीज़। फिर बात करते हैं इसके Ingredients की, तो ये सारे इसके Ingredients आप इसे जो है पॉज करके देख सकते हो। और ये जो है अगेन मैं आपको बताना चाहूँगा ये आइसक्रीम है, फ्रोजन डेजर्ट नहीं है। तो इसमें जो है बेसिकली एडेड आर्टिफिशियल जो है मिल्क कैरेमल फ्लेवर है। तो ये जो है कैरेमल फ्लेवर एक तरह से आप जो है इस आइसक्रीम को जो है कह सकते हो। इसी के नीचे इसके न्यूट्रिशन फैक्ट्स दिए हैं पर 100 ग्राम के हिसाब से, और इसका जो नेट कंटेंट है 120 एम एल, तो आपको 120 एम एल का जो है कन्वर्ट करना होगा 100 ग्राम में, मतलब ग्राम्स में, तो आपको पता अंदाजा लग जाएगा आपको जो कितने न्यूट्रिएंट्स मिलने वाले हैं पर 120 एम एल इस पूरे पैक को कंज्यूम करने के बाद। साथ में जो यहाँ पे इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है और इसकी जो बेस्ट बिफोर है 12 मंथ्स है फ्रॉम डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग। इस आप कंडीशन में इसे रखोगे तो इस टेम्परेचर में पैक्ड, तो आपको जो इसकी लॉन्ग लास्टिंग शेल्फ लाइफ जो है 12 मंथ्स की देखने मिल जाएगी। साथ ही में जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग जो है 3 जगहों पे होती है, आप यहाँ पे देख सकते हो, अहमदाबाद, फरीदाबाद हरियाणा और जो है महाराष्ट्र में। तो अगर आपको पता करना है आपके पैक की जो है मैन्युफैक्चरिंग कहाँ पे हुई है, तो आपको जो लॉट नंबर है तो उसका जो फर्स्ट ये लेटर देखना है जो है एन है यहाँ पे, तो एन के हिसाब से जो है इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है गुजरात अहमदाबाद में। साथ ही में अगर आपको कुछ QUESTION है, क्वेरीज है, तो आप जो इन्हें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो इस कॉन्टैक्ट नंबर पे, और यहाँ पे मेल भी इन्हें लिख सकते हो इस मेल आईडी पे। तो अब जो इसे झट से ओपन कर लेते हैं और टेस्ट कर लेते हैं इसे ये पिघलने से पहले। तो ओपन करते ही जो हमारी ये आइसक्रीम जो हमें यहाँ पे देखने मिल जाती है, और यहाँ पे जो एक तरह से जो मैं कहूँगा सारी चीज़ें पहले से ही मिक्स है इस तरह से। और जो मुझे नेट कंटेंट ठीक लगता है 120 एम एल 35 रुपीज़ में, और वो आइसक्रीम देखने मिल रही है आपको, ना कि फ्रोजन डेजर्ट, जो कि अच्छी बात है। तो इसमें जो है मुझे वैनिला वाली टेस्ट भी आ रही है, तो मैं कहूँगा एक, एक तरह से जो है वैनिला, कैरेमल और ये चॉकलेट है इस पर बीच बीच में इन्होंने ऐड किया है। इन तीनों का जो है यहाँ पे कॉम्बिनेशन, कंबाइंड टेस्ट जो आपको देखने मिल जाती है, जो कि अच्छी बात है। चॉकलेट थोड़ा और ऐड करना चाहिए था उन्होंने, चॉकलेट थोड़ा कम लग रहा है, कम दिख रहा है खाने में भी। इस पर छोटा छोटा बस इन्होंने ऐड किया है, लेकिन उसकी टेस्ट जो इतनी प्रोमिनेंट नहीं है। अगेन ये सारे जो इसके इंग्रेडिएंट हैं आप चाहे तो देख सकते हो। तो टेस्टी आइसक्रीम, बस मुझे यहाँ पे थोड़ी जो है चॉकलेट कम लगी, लेकिन प्राइसिंग के हिसाब से जो इसका नेट कंटेंट जो है अच्छा लगा। और इंस्टेड ऑफ फ्रोजन डेजर्ट में कभी भी जो है आइसक्रीम ही प्रेफर करूँगा, तो इस हिसाब से जो ये आइसक्रीम जो है मुझे अच्छी यहाँ पे जो है देखने मिल गई। तो ये तो हमारा वीडियो इस लॉटे Havmor का cookie and cream ice cream का रिव्यू। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को LIKE kijiye, वीडियो को SHARE kijiye, वीडियो के नीचे COMMENT kijiye और सबसे जरूरी चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।